हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मैं channel the real study club में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी Exam Center पर, क्या क्या डॉक्यूमेंट हमें ले जाने होंगे जिससे कि हमारी एंट्री हो सके। तो जैसा कि आप सभी का एडमिट कार्ड आ, आ चुका है, जितने भी सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स्थ सेमेस्टर वाले बच्चे हैं सभी का एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया गया है। तो एडमिट कार्ड के नीचे ही इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है, तो I hope आप सभी ने पढ़ी होंगी, जिनने नहीं पढ़ी है तो उनको मैं बता देता हूँ कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आप सभी को लेके जाने हैं Exam Center पे। तो देखिए दोस्तों, जो एडमिट कार्ड पे बताया गया है उसमें आधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड बताया गया है कि आपको लेके जाना है। जो आपको आईडी प्रूफ के तौर पर है एडमिट कार्ड और वोटर आईडी कार्ड लेकर जाना है, ये आपके एडमिट कार्ड के नीचे जो इंस्ट्रक्शन दे रखी है उसमें बता रखा है। अब वोटर आईडी कार्ड और आधार कार्ड जिन बच्चों पे नहीं है उसके अलावा कौन सा डॉक्यूमेंट ले जा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर वोटर आईडी कार्ड भी नहीं है, आधार कार्ड भी नहीं है, तो आप अपना पैन कार्ड भी ले जा सकते हो, ठीक है, वो भी आपको अलाउ किया जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट आईडी है, ठीक है। गवर्नमेंट आईडी कोई भी हो वो अलाउ की जाएगी। आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो गया और पैन कार्ड हो गया, जो भी कोई गवर्नमेंट आईडी है, Aadhaar card, voter ID card, PAN card, ठीक है, और आपका ड्राइविंग लाइसेंस, ठीक है, इन सब में से कोई सी भी चीज़ आप ले जा सकते हो, ठीक है। आईडी प्रूफ के तौर पे आपको वहाँ पे दिखाना होगा, इसके बिना एंट्री नहीं होगी आपको, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, आपको ये आईडी लेकर जानी है। आईडी के साथ साथ और क्या लेके जाना है, आपको अपना एडमिट कार्ड लेके ज़रूर जाना है। एडमिट कार्ड दोस्तों कंपलसरी है, ये लेके ही जाना है सभी बच्चों को। और जो एडमिट कार्ड के नीचे इंस्ट्रक्शन बताई गई है कि एडमिट कार्ड को लेमिनेट नहीं करवाना है, ठीक है, पन्नी नहीं चढ़वानी, उस पर लेमिनेशन नहीं करवाना है। ऐसी सिंपल निकलवा लेना, प्रिंट आउट उसका ब्लैक एंड वाइट आप उसे ले जा सकते हो, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट प्रिंट निकलवा लेना, आपका एडमिट कार्ड और एक आईडी, बस ये दो चीज़ें आपको चाहिए होंगी Exam Center पे एंट्री करने के लिए। और अब बच्चे पूछेंगे सर I card की भी ज़रूरत पड़ेगी। I card दोस्तों कंपलसरी नहीं है क्योंकि आपके एडमिट कार्ड पे सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आपके एडमिट कार्ड पे दी गई है, तो इसलिए आपको आईडी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो आपका I card है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एस वाला जो I card है, ठीक है, तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक आईडी और आपका जो एडमिट कार्ड है, बस दो चीज़ें कंपलसरी होनी चाहिए, आपकी एंट्री हो जाएगी। और एंट्री कितने बजे स्टार्ट है दोस्तों? एंट्री आपकी साढ़े आठ बजे ही स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि नौ बजे से एग्ज़ाम है, तो नौ बजे से पहले पहले आप सभी की एंट्री हो जाएगी, ठीक है। और नौ बजे से पहले आप सभी को एंट्री कर लेनी है। ये नहीं है कि नौ से साढ़े बारह का टाइम दे रखा है तो हम नौ बजे ही पहुँचे वहाँ पे और नौ बजे के बाद एंट्री करें। नौ से साढ़े नौ बजे के बीच में अगर आप एंट्री करते हो तो हो जाएगी, अगर साढ़े नौ के बाद करते हो फिर आपकी एंट्री अलाउ नहीं है। एडमिट कार्ड में साफ बता रखा है कि नौ से साढ़े नौ बजे के बीच में आपकी एंट्री होगी बस, इसके बाद आपकी एंट्री अलाउ नहीं होगी। और जो इवनिंग वाले बच्चे हैं जिनका तीन बजे से एग्ज़ाम है, साढ़े छः तक चलने वाला है उनका, तो उनका भी यही सेम रूल है, तीन बजे से पहले आप सभी को एंट्री ले लेनी है और तीन बजे से पहले आपकी एंट्री शुरू हो जाएगी Exam Center के अंदर, ठीक है। तीन से साढ़े छः बजे तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। और फ़ोन को लेके काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि सर फ़ोन अलाउ है या नहीं है। दोस्तों फ़ोन आप ले जाना, ठीक है, फ़ोन आपका टीचर के पास रखवा दिया जाएगा। अगर आप लोग रिक्वेस्ट करोगे सर अपने पास रख लो फ़ोन, जो भी हमारा फ़ोन है उसे सबमिट कर लो, अपने पास रख लो, तो वो रख लेंगे अपने पास, ठीक है। अगर कोई बच्चा बैग लेके जाता है तो बैग में डाल के भी फ़ोन रख सकता है, ठीक है।
बैग आपका या बाहर भी रखवा सकते हैं या अंदर भी रखवा सकते हैं, बट एक साइड में रखवा देंगे आपका बैग। बैग और फ़ोन ले जाना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि कई सारे बच्चों का Exam Center काफ़ी दूर दिया गया है, ठीक है। तो बच्चे कमेंट कर रहे थे सर मेरा काफ़ी दूर दे दिया गया है Exam Center, तो आप लोग दोस्तों अपना फ़ोन और बैग जो भी है वो ले जाना, क्योंकि घर पे भी इन्फॉर्म करना होता है मैं पहुंचा या नहीं पहुंची, ठीक है। तो घर वालों को भी टेंशन रहती है एक तरीके से, तो फ़ोन रहता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं होती है, हम फ़ोन कर देते हैं, हाँ मैं पहुँच गया आराम से, ठीक है। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग फ़ोन ले जाना। वहाँ पे टीचर को भी ये बात पता रहती है कि काफ़ी दूर से बच्चे आए हैं तो फ़ोन रखने दिया जाए एक साइड में, बट आप लोग फ़ोन अपने साथ नहीं रख सकते हो, निकाल के आप आपको रखना पड़ेगा एक साइड में। तो जब भी एग्ज़ाम दोगे तो फ़ोन आपको निकाल के रखना पड़ेगा एक साइड में, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब जो भी कोई अपडेट है आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, और important question मैंने अपलोड किए हुए हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा, 4th semester और सिक्स्थ सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए, और इनके आंसर भी कल से आप सभी को मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जितने भी बच्चे हैं 4th semester, sixth semester, second semester वाले बच्चे, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना और सपोर्ट बनाए रखना।